जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं स्वस्थ होंगे दोस्तों। तो आज हम देखेंगे JBL का ये subwoofer का स्पीकर रिपेयर करेंगे दोस्तों। तो आप देख सकते हैं ये JBL का subwoofer है और इसके स्पीकर को चूहे ने कुतर दिया है। तो चू तो दोस्तों इसे सबसे पहले हम ओपन कर लेते हैं। आप देख सकते हैं JBL कंपनी की है, subwoofer है दोस्तों। तो इसे हम रिपेयर आज करना देखेंगे। सबसे पहले हम ओपन कर लेते हैं दोस्तों। ये चार स्क्रू पे कसी हुई है, स्क्रू हमें संभाल के रखने हैं ताकि हम फिर इसमें लगा ले दोस्तों। तो ओपन कर लेते हैं और इसे रिपेयर करना बिल्कुल आसान है दोस्तों। तो आप वीडियो पूरा देखें और स्किप ना करें दोस्तों। हमारे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। तो चलिए, ये हमारा देख सकते हैं आप ओपन हो चुका है। अब इस हम जैक को निकाल लेते हैं जो कि जैक फंसी हुई है दोस्तों। तो इसे हम हल्की सी थोड़ी सी दबा कर निकालेंगे तो यह निकल जाएगी। तो हमें यह एक लॉक लगी रहती है दोस्तों, उस लॉक को हमें दबाकर निकाल लेनी है। तो आप देख सकते हैं इसे चिमटी या किसी भी हाथ से भी निकल जाएगी। तो हमने इसे निकाल लिया है। अब स्पीकर को हम रिपेयर करेंगे दोस्तों। तो आप देख सकते हैं ये स्पीकर का क्या कंडीशन है। तो चलिए रिपेयर किया जाए और वीडियो शुरू किया जाए दोस्तों। तो देखिए वायर ने इसे कैसे कुतर दिया, एक वायर ये चूहे ने खा गया है और ये कॉयल से कट गई है दोस्तों। तो इसका मतलब है दोस्तों कि स्पाइडर और कॉयल हमारी सही है। तो हम इसमें सिर्फ पेपर बदलेंगे और कैसे बदलेंगे दोस्तों, इसे आप आसानी से रिपेयर कर लेंगे। इसका दोस्तों जो बूफर पेपर है, या बूफर पेपर जल्दी मार्केट में मिल नहीं रहा है, तो इसे हम साधारण पेपर से कैसे रिपेयर करेंगे, साधारण बूफर पेपर कैसे लगाएंगे, वो आप पूरा इस वीडियो को देखेंगे तो समझ पाएंगे। और इसे हम दस रुपये में कैसे रिपेयर करेंगे ये भी देखेंगे। और ये वीडियो का लास्ट में बने रहिएगा दोस्तों, लास्ट तक देखिएगा इसकी आवाज़ कितनी बेहतरीन है और कितनी सुंदर है। तो ठीक है, ये आप देख सकते हैं ये हमने निकाल लिया। और इसे मिट्टी का तेल इस तरह से या थिनर लगा सकते हैं या मिट्टी का तेल या कोई ऐसा लिक्विड लगा लीजिए जिससे ये आसानी से ये पहले का बूफर पेपर जो लगा हुआ है दोस्तों ये छूट सके। तो चलिए इसे हम सफाई कर लेते हैं।
एक बार हम इसे फिर से लगा लेते हैं दोस्तों, ये पूरी तरह से नहीं छूट रही है, तो एक बार इसे हम फिर से इस तरह से लगा लेंगे और इस तरह से सफाई करने से काफ़ी आसानी से छूट जाएगी, जिससे हमारी बूफर पेपर बैठाने में बैठ जाएगी आराम से और चिपक जाएगी। अगर यह नहीं छुड़ाएंगे दोस्तों तो स्पीकर की जो पेपर है दोस्तों वह सही से चिपकेगी नहीं। तो हमने इसे सफाई कर लिया है। अब इसे दोस्तों इस स्पीकर जो वायर है दोस्तों, ये जो सॉकेट में लगी हुई, इसे हम ओपन कर लेते हैं, निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने इसे निकाल लिया है। वीडियो को स्किप ना करें दोस्तों, एकदम अच्छे से देखेंगे तो बिल्कुल आसानी से समझ पाएंगे। ये देखिए अब हमने इसे हल्का झटका देकर इसे निकाला है दोस्तों। एक वायर तो हमारी निकल गई और एक वायर ये नहीं निकली है, तो अभी भी इसमें रांगा के या शोल्डर वायर के कुछ अभी शेष रह गए हैं। तो इसे फिर गर्म करके देखिए, इसे हमें इस तरह से थोड़ी सी पटक लेनी है या झटक लेनी है। तो इस तरह से ये देखिए अब ये सफाई हो चुकी है। अब इधर का काम हमारा ओके हो चुका है दोस्तों। अब इस जो वायर हमने निकाल लिया, ये वायर पहले के गोंद से या एक केमिकल जो भी है, ये गोंद ही है एक तरह का, तो ये जब ओरिजिनल स्पीकर रहती है दोस्तों उसमें एक अजीब तरीके की गोंद रहती है, तो इसे हम चिमटी की मदद से इस वायर को हम निकाल लेंगे। हम कॉयल और स्पाइडर को नहीं चेंज करेंगे दोस्तों, यह हमारी ओरिजिनल ही रह जाएगी। तो ओरिजिनल दस रुपये में कैसे रिपेयर होगी ये आप देख सकते हैं। तो ये हमने वायर को इस तरह से चिमटी से निकाल लिया है दोस्तों। अब एक सिरा ये हमारी छोटी है सिरा, ये दोनों सिरे हमारे साफ-साफ दिखाई दे रहे हैं। आपको वीडियो में शायद साफ ना दिखाई दे रहा हो दोस्तों, या हमने दिखाने का प्रयास किया। आप चलिए इसे कंटिन्यूटी में नाप लेते हैं कि हमारी कॉयल सही है या नहीं, अन्यथा कॉयल ख़राब हो गई तो कॉयल तो चेंज करनी पड़ेगी दोस्तों। तो चलिए हम कंटिन्यूटी में नाप लेते हैं और देख लेते हैं। जहाँ तक ख्याल है कॉयल ख़राब नहीं होगी दोस्तों। तो ये आप देख सकते हैं यह कॉयल नहीं ख़राब है, बिल्कुल एकदम सही है दोस्तों। ये मल्टीमीटर हमारी कंटिन्यूटी में काम कर रही है, ये देखिए। तो चलिए ये कॉयल हमारी सही है। अब हमें इसे के किनारे जो ये पेपर के ये जो काले काले लगे हुए हैं, जो सही से उसने कुतरे नहीं है, इसे अच्छे से सफाई हम किसी कैंची या किसी प्लास की मदद से सफाई कर लेंगे दोस्तों। इस तरह से हमें सफाई कर लेनी है। आप देख सकते हैं बिल्कुल एकदम साफ कर लेंगे दोस्तों, तो पेपर आराम से बैठ जाएगी।
ये देखिए हमने हल्का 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 इसे काट काट कर निकाला है दोस्तों। ध्यान रहे दोस्तों जो कॉयल की वायर है यह ना कटे हमारी, आ, उसे सहारे से ही लगाएं। अब ये देख सकते हैं ये दस इंच की बूफर पेपर है दोस्तों, दस रुपये की मार्केट में है ये। तो ये साधारण पेपर है, साधारण बूफर पेपर है जो कि छः इंच में लगती है दोस्तों। तो हमने इसे ढूंढने का काफ़ी प्रयास किया, जल्दी इसकी पेपर नहीं मिल रही थी, तो हम इसी बूफर पेपर को इसमें लगाएंगे। आप देख सकते हैं कैंची की मदद से हम इसे कैसे काट रहे हैं। तो हमें इस तरह से आप किसी भी कैंची से इसे इस जो साइज है जिस कटिंग से हम काट रहे हैं दोस्तों, इसी साइज के हिसाब से आप उसके अनुकूल काट लीजिए। अब ये देखिए हमारी कॉयल के साइज़ की थोड़ी सी कट गई है, फिर भी अभी साइज़ में हमारी नहीं आ रही है दोस्तों, तो इसे हम फिर से मिला लेंगे और हल्की कटअप और कर लेंगे। अब ये हमारी देख सकते हैं आप पूरी तरह से ये साफ़ हो चुकी है। अब ये जो वायर थोड़ी सी छोटी रह गई है दोस्तों, इसे हम इसके पॉइंट को बड़ा कर लेंगे और इसकी लूपिंग थोड़ी सी बढ़ा लेंगे, जिससे आसान रहे हमें जोड़ने में। तो दोस्तों एक वायर हमारी छोटी थी, उसे भी हमने जोड़ लिया। फिर से कंटिन्यूटी चेक कर लेते हैं दोस्तों कि हमारी यह बता रही है या नहीं बता रही है। तो आप देख सकते हैं कॉयल हमारी बिल्कुल सही है, हमने इसे दूसरे सिरे को भी जोड़ लिया है। तो, तो चलिए अब हम पेपर बूफर पेपर को बैठाएंगे दोस्तों। तो हमें सबसे पहले प्लास्टिक की एक ऐसी सीट रहेगी, उसे कॉयल के बीच में लगा लेंगे दोस्तों और स्पाइडर को थोड़ा सा उठा लेंगे, हल्की सी उठा लेंगे दोस्तों, ताकि हम बूफर पेपर को जब बैठाए तो हमारी स्पाइडर दबे ना। तो इसलिए हमने कॉयल को जाम कर लिया है इस प्लास्टिक की पेपर से। तो हमने सफाई जाम कर लिया है और हम एरलडाइट से इसे चिपकाएंगे। तो हमने एरलडाइट लगा लिया दोस्तों। अब हम बूफर पेपर को इस तरह से उसमें चिपका देंगे, कॉयल वाले सिरे को बिल्कुल चिपका देंगे इस तरह से। अब आप देख सकते हैं यह चिपक चुकी है दोस्तों। अब इसके ऊपर भी ये देखिए, ये चारों तरफ से इसे चिपक चुकी है। अब इसके ऊपर भी हम एरलडाइट को लगा लेंगे दोस्तों। इस तरह से हम ऊपर भी एरलडाइट को लगा देंगे ताकि ये काफ़ी अच्छी तरीके से कॉयल से हमारी बूफर पेपर चिपक जाए, अन्यथा ये जंप करेगी तो छूटने की चांसेज रहेगी। तो अच्छी तरह से एरलडाइट हम लगाएंगे दोस्तों। अब आप देख सकते हैं हमने इसे बिल्कुल इस तरह से लगा लिया है।
अब ये बिल्कुल चिपक चुकी है दोस्तों। अब दोस्तों हम इसे कुछ देर के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए दो घंटे बाद या एक घंटे बाद हम इस बूफर पेपर को जो हमने नहीं चिपकाया था इसे हम एक आध घंटे बाद जब ये रेड लाइट हमारी सूख जाए दोस्तों तो हम इस बूफर पेपर को चिपका लेंगे। तो आप देख सकते हैं हम इसे चिपका ले रहे हैं दोस्तों। तो इस तरह से हाथ की मदद से हमें या किसी आप चिमटी की मदद से भी इस जो बोनफिक्स लगाई गई है दोस्तों उसे फैला लेना है ताकि ये बूफर पेपर आसानी से ये चिपक जाए दोस्तों और साफ-साफ चिपक जाए। तो देख सकते हैं इस तरह से हल्के हल्के हाथों से हमें चारों तरफ स्पीकर के घुमा लेने हैं ताकि ये पेपर सही से चिपक जाए। अब देख सकते हैं इस तरह से हमें घुमाना है दोस्तों। दो लूप को कैसे ये दस रुपये में रिपेयर हो रही है दोस्तों ये आप देख सकते हैं। हमने इसमें बिल्कुल कुछ नहीं किया, स्पाइडर भी हमारी वही रह गई है, कॉइल भी हमारी वही रह गई है। हमने हल्के सहारे सहारे उससे जो इसके पेपर के कुछ सिरे रह गए थे दोस्तों उसे काट कर और इस बूफर पेपर को हमने बैठा दिया। सिर्फ पेपर चेंज करके ही हम स्पीकर को JBL के ये सब बूफर को आसानी से बना सकते हैं दोस्तों। तो ये देख सकते हैं हमने हाथ घुमाते घुमाते ये बूफर पेपर एकदम पूरी तरह से चिपक चुकी है दोस्तों और काफ़ी अच्छे से चिपक गई है। इस तरह से हमें चिपका लेनी है। अब उसके दो घंटे तक हमें छोड़ देनी है दोस्तों ताकि ये रेड लाइट भी हमारी सूख जाए और ये बूफर पेपर भी चिपक जाए दोस्तों। तो ये दो घंटे हमारे पूरे हो चुके हैं। अब हमें एक बार फिर से हाथ घुमा लेने हैं दोस्तों इस तरह से ताकि काफ़ी अच्छे से चिपक जाए। एक बार फिर हम इस कॉइल को जाम कर लेंगे दोस्तों ताकि ये इस तरह से हमें उठा लेना है। उस समय भी स्पाइडर को इसी तरह उठाना था दोस्तों। और सॉरी हमने बताया नहीं था दोस्तों उस उसे उठाने कैसे उठाना है। तो ये देख सकते हैं बूफर पेपर को फिर हमने ऐसे उठा दिया है। अब स्पीकर वायर जो कनेक्शन वायर है दोस्तों उससे उसे हम कॉइल के वायर में लपेट लेंगे। इस तरह से हमें लपेट लेना है। आप देख सकते हैं हमने सहारे से एक वायर को इसमें भी लपेट दिया, अब ये दूसरे वायर को भी हम इस तरह से लपेट देंगे दोस्तों। लपेटने के बाद हम इसे सोल्ड करेंगे। तो देख सकते हैं हमने सोल्ड भी कर दिया है। और इस तरह से ये दोनों वायर हमने पहले भी दिखाया दोस्तों, दोनों वायर में हमें इस तरह कनेक्शन वायर को लपेट लेना है।
तो आप देख सकते हैं हमने इसे सोल्ड कर लिया। एक बार फिर हम कंटिन्यूटी मोड में इसे चेक कर लेते हैं दोस्तों कि हमारी सही से स्पीकर सोल्ड हुई है या नहीं हुई है। दो तीन बार इसलिए चेक करना पड़ रहा है दोस्तों कि एक अगर सही सोल्ड नहीं होगी तो फिर बार दोबारा मेहनत करना, दोबारा मेहनत करना पड़ेगा। देख सकते हैं हमारी कंटिन्यूटी एकदम साफ साफ बता रही है और ये हमारी कॉयल भी सही है, यानी कि हमारी स्पीकर ओके हो चुकी है। तो चलिए अब हम इसे किसी सुई की मदद से इस बूफर पेपर में छेद करेंगे ताकि ये वायर हमारी उस पार, ये देखिए हमने सुई की मदद से इसे छेद कर दे रहा है, छेद कर दिए हैं बूफर पेपर में ताकि ये वायर हमारी उस पार चली जाए। ये काफ़ी पतली है दोस्तों, इसलिए चिमटी की सहायता से थोड़ा सा होल इसका और बड़ा कर लेंगे और फिर हम इसे उस पार इस कनेक्शन वायर को ले जाएंगे। तो चलिए देख सकते हैं हमने कनेक्शन वायर को भी उस पार एक वायर को लगा निकाल लिया है। और वायर को हम थोड़ा सा जब सोल्ड करेंगे दोस्तों तो हमें वायर को ढीली रखनी है, क्योंकि ये जब बूफर सब बूफर है काफ़ी जंप करती है स्पीकर बजने में, तो यह वायर ढीली नहीं रहेगी तो जहाँ से हमने सोल्ड किया है या वायर उखड़ने की संभावना रहेगी, तो हमें वायर को थोड़ी सी ढीली रखनी है। दोनों वायर को हमने निकाल लिया है। अब हम इस स्पीकर जो सॉकेट है, स्पीकर की सॉकेट है, इसमें हमें लगा लेनी है। इसी चिमटी की मदद से हम निकाल लेंगे इस तरह से। आप देख सकते हैं कैसे ये निकालनी है दोस्तों। वहाँ हाथ से तो नहीं इस तरह निकल पाएगी, इसलिए चिमटी आप यूज कर सकते हैं। इस तरह से हमें कर लेनी है और इससे ये देखिए ये हमने दोनों सिरे को निकाल लिया है। इस तरह निकालने के बाद वायर इतनी पे नहीं रखेंगे दोस्तों, वायर को हम थोड़ी सी ये ढीली रख लेंगे। अब आप देख सकते हैं हमने वायर को थोड़ी सी ढीली कर दी है, अंदर से इसे इस तरह से हमें कर लेना। ध्यान रहे दोस्तों, अन्यथा स्पीकर ये कनेक्शन वायर हमारी उखड़ने की या टूटने की संभावना रहेगी, बचते बचते जल्दी ख़राब हो जाएगी। तो अब हम इसे सोल्ड कर लेते हैं फिर से। अब ये देख सकते हैं आप, हमने इसे सोल्ड भी कर लिया है। अब चलिए दोस्तों, इसे सोल्ड हम कर लिए हैं। अब इस अभी भी इस प्लास्टिक की पत्ती को हम निकालेंगे नहीं दोस्तों, क्योंकि अभी अब हमें एरल्डाइट लगाना है। तो इस कनेक्शन वायर पे हम एरल्डाइट को लगा लेते हैं। और एरल्डाइट की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा होगी दोस्तों यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पे हमने जॉइंट किया है, तो यहीं से कॉयल जब भी ख़राब होती है, स्पीकर ख़राब होती है या टूटती है, तो यहीं से छूट जाती है। तो इसलिए हमें एरल्डाइट की मात्रा यहाँ पे थोड़ी सी ज़्यादा रखनी है। अब आप देख सकते हैं हमने एरल्डाइट को लगा दिया। अब इसे थोड़ा अच्छे अच्छी तरीके से हम फैला लेंगे कॉयल के चारों तरफ।
अब आप देख सकते हैं ये हो चुकी है पूरी तरह से दोस्तों। अब दो घंटे के लिए फिर हम इसे छोड़ देंगे। अब दो घंटे हो जाने के बाद दोस्तों हम इस, इसमें ये वायर जोड़ लेते हैं ताकि हम इसको यहीं पर चेक कर ले दोस्तों। सब बूफर में तो चेक नहीं करेंगे, वो सब बूफर जो है दोस्तों वो ब्लूटूथ एक जो सिस्टम है उससे पेयर होता है, तो इसलिए चेक नहीं हो पाएगी, इसलिए हम इसे अपने एक amplifier से चेक करेंगे, इसलिए हमने इस कनेक्शन वायर को जोड़ लिया है। और देख सकते हैं हम कैप भी लगा लिए हैं दोस्तों। अब सब बूफर में लगा कर नहीं चेक करेंगे, इसे हम डायरेक्ट चेक करेंगे और चार घंटे के बाद चेक करेंगे दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। वीडियो पसंद आए दोस्तों तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।